Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper Hacker. तो आज का जो टॉपिक रहने वाला है, जो वीडियो रहने वाला है, स्पेशल Bsc 3rd year वालों के लिए physical chemistry third paper important है। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है आपेक्षिक वाष्प दाब अवनम, अवनमन तथा परासरण दाब में संबंध। तो इम्पोर्टेंट आपका जो टॉपिक है वो है आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन व परासरण दाब में संबंध, relation between, relation between relative lowering of vapour pressure and osmotic pressure. ठीक है, इंपोर्टेंट है आपेक्षिक वाष्प दाब तथा अमन-, अवनमन व परासरण दाब में संबंध। तो इस तरह के संबंध को दर्शाया गया है आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन और परासरण दाब के बीच में जो रिलेशन है। देखिए, पानी से भरी एक नली जिसमें एक सिरे पर अर्धपारगम्य झिल्ली लगी हो, ठीक है, एक कोई उन्होंने ट्यूब ली है और ट्यूब को क्या किया है, पानी से भर दिया है। इसके एक सिरे पर, यानी मान लीजिए ये कोई एक पानी से भरी हुई नली है, ठीक है, ये पानी से भरा हुआ नली है, इसके एक सिरे पर ये एक मान लीजिए एक एंड इसका क्लोज है और दूसरी तरफ इस पे क्या लगाया गया है, एक अर्धपारगम्य झिल्ली लगा दी गई है, अर्धपारगम्य झिल्ली, ठीक है, इसके एक सिरे पर क्या लगाया गया है, एक अर्धपारगम्य झिल्ली लगी हुई है तो जिसको पानी से भरे बीकर में रखा गया है। ठीक है, अब इस नली को क्या किया गया है कि कोई एक बीकर लिया गया है और ये बीकर मान लीजिए ये आपका एक बीकर हुआ और इस बीकर में क्या है आपका पानी भरा हुआ है जिसमें इस नली को रखा गया है। ठीक है, ये जो बीकर है पानी से भरा हुआ है। ठीक है, ऊपर से एक वेलन जार से ढककर पूरे तंत्र को निर्वातमय कर लिया जाता है। ठीक है, अब क्या करते हैं, इस पूरे को क्या करेंगे, एक ढक्कन से ढक दिया जाता है, यानी एक बेलनाकार ढक्कन से ढक दिया जाता है और इसे बंद कर लिया, यानी वैक्यूम, वैक्यूम कर दिया जाता है। वैक्यूम का मतलब इसमें कोई बाहर की एयर एंटर ना करे। ठीक है, वेलजार जल वाष्प से संतृप्त हो जाता है। तो जो वेलजार जो होता है वो वाष्प जल से क्या होता है, सैचुरेटेड होता है, यानी संतृप्त हो जाता है। तो इस तरह की जो इसके अंदर पोजीशंस बनती हैं, यहाँ पे एक इक्वेशन भी फॉर्म होता है, pi equal to H into D. ठीक है, यहाँ पे एक इक्वेशन फॉर्म होगी pi equal to H into D.
जहाँ पे डी विलयन का घनत्व है, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन, एच आपका नली में जल की ऊंचाई है। तो यहाँ से P minus P S equal to H into D, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर सेकंड। यहाँ पे जो दिया, D दिया हुआ है वो विलायक का वाष्प घनत्व है। Then P, P minus P S pi, pi into D upon D, यानी एक कैपिटल डी है दूसरा स्मॉल डी है। Then P equal to R T upon B, तो D equal to M B यानी विलायक का वाष्प अणुभार होने की स्थिति में, ठीक है। तो V equal to M upon D, यानी जो M upon D है ये अणुभार यहाँ पे दिया हुआ है। तो इस, इस इक्वेशन से हम समझ सकते हैं जो हमारा P दिया हुआ है P minus P S upon P equal to pi into capital D upon small d into M upon R T D. तो M upon R T D जो है इसको स्थिर मानने पर, मान लीजिए M upon R T D को क्या माना इन्होंने, स्थिर मान लिया, यानी इस पहलू को क्या मान लिया, कांस्टेंट मान लिया जाता है। तो P minus P S upon P is proportional to pi, यानी ठीक है यहाँ पे क्या रह गया, पाई, यानी हमने M upon R T D value को कांस्टेंट कर लिया। तो जो आपका आपेक्षिक वाष्प दाब अवनमन परासरण दाब के समानुपाती होता है। जो आपेक्षिक वाष्प दाब होगा वो अवनमन परासरण दाब के कैसा होगा, समानुपाती होगा, ठीक है। अब यहाँ पे राउल्ट के नियम की भी उत्पत्ति होती है। जो राउल्ट का नियम है, इस राउल्ट के नियम की भी यहाँ से उत्पत्ति, राउल्ट के नियम की उत्पत्ति, ठीक है, यानी ओरिजिन ऑफ राउल्ट्स रूल, ठीक है, इसको कहेंगे ओरिजिन ऑफ राउल्ट्स रूल, यानी राउल्ट के नियम की उत्पत्ति। अब देखिए यहाँ से राउल्ट के नियम की उत्पत्ति यानी pi V equal to N R T, pi V equal to N R T. तो वी जो दिया हुआ है वो आपका विलयन का आयतन है, एन जो है आपकी दी हुई है वो विलेय के ग्राम अणुओं की संख्या है। अतः pi equal to N R T upon B या फिर P minus P S upon P equal to N R T upon V into M upon R T D equal to H into M upon V into D. तो हम इस इक्वेशन को लिख सकते हैं P minus P S upon P equal to small N upon N. तो इस तरह से हमारा जो आपेक्षिक वाष्प अब वाष्प दाब अवनमन और परासरण दाब के बीच में जो संबंध था आप लोगों के सामने विद थ्योरम और एक्सप्लेनेशन से आपको दिया गया। लगातार हमारे चैनल के माध्यम से आप लोगों को इसी तरह की वीडियो मिलती हैं। हम फिर किसी नई वीडियो में उपस्थित होते हैं, तब तक देखते रहिए हमारे चैनल Paper Hacker को।